Newton Teaching Technique में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम लोग Question No. 17 को Discuss करेंगे क्यूंकि इससे पहले Question No. 16 तक के सारे सम हम लोग देख चुके हैं तो बिना देर कियें चलते हैं Question No. 17 की और Question No. 17 Find the 28th term from the last term of the AP 388 13 dash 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 up to 253 Question है क्या ची इसको पहले समझने की कोशिश करते हैं AP 3813 253 के 20 में पत को तो Find करना लेकिन 253 से Counting होते वे वो आने चाहिए 20 मतब लास से Counting चालू करना है तो अब इसको Arrange करने के दो तरीके हो सकते हैं पहले इसे भी हम कर सकते हैं 3813 से और 253 से ही Reverse Order में अगर हम सजा दे इसको तो भी ये काम हमारा आसानी से हो सकता है तो बेतर तरीका यह है एक्जाइम के लिए बार-बार भूल ना हो हम लोग अगर इस तरह के समगर आए लास्ट्रम से Counting के तो लास्ट से ही हम चुके हमें उसमें Common Reverse पता रहना जरूरी है और यहां हमें पता है तो 253 ले लिए उससे पहले कौंट्रम रहा होगा 248 डाल दिये फिर 243 उस तरह से हम Counting करते हुए इसका मतलब इसका लास्ट जो है वो 3 है तो इस तरह से हम Reverse कर लेंगे तो इस तरह से करने के बाद में A हमारे पास 253 हो गए D 248 माइनस 253 अब माइनस करेंगे तो यह आ जाएंगे माइनस 5 याद रहे इसमें Mistake नहीं होना चे डी Find करते वरत में अब जैसा के हम जानते हैं के 28 ट्रम हमें Last से Counting करनी है तो हमें अब इस तरह के इसमें अब हमें देखने की कोई जड़ चुक है ओल लेड़ी हमने order को Reverse कर चुक है तो इसको हम A20 A plus 20 minus 1D होते हैं फॉर्मूला में हम Put करेंगे A253 है 20 minus 119 होए D के जगा minus 5 डाल देते हैं फिर उसके बाद और बढ़ाते हैं तो 253 minus 95 और deduct करेंगे तो हमें घटाने के बाद 158 जाएंगे तो अब यह क्या होगी कि अगर मैं 253 से बैक करते चले जाओं तो एक पोजिशन बीसमा पज जोगा वह 158 आएगा और यही हमसे पूछा जा रहा था तो इस तरह से हम आसानी से इसको एक जैम में निकाल सकते हैं और यह एक नंबर का भी आता दो नंबर का भी आता तो इसलिए हमें इसमें चैनल और इस चैनल से जुड़ी जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के दर्मियान जरूर शेयर करें धन्यवाद जैहिंद